हेलो एवरीवन, Mittal kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ साबूदाना की ऐसी रेसिपी लाई हूँ जिसे आप केवल 10 से 15 मिनट में इजीली बनाकर रेडी कर सकते हो, वो भी बिना साबूदाना को फुलाए। कम मेहनत में बनी यह साबूदाना की रेसिपी खाकर आपको और आपके फैमिली को मज़ा आ जाएगा, यह मेरी गारंटी है। और अगर आपको यह रेसिपी पसंद नहीं आएगी तो आप इस वीडियो को डिसलाइक कर सकते हो। तो चलो फिर इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई या पैन ले लेंगे और इसमें हम दो गिलास दूध ऐड करेंगे। यहाँ मैंने दूध 500 ml जितनी ली है। और अब हम दूध को एक बार करची की मदद से चलाकर इसमें एक बॉयल आने के लिए छोड़ देंगे। व्रत के दौरान जब कभी हमें साबूदाना का कुछ नमकीन बनाकर खाने का मन होता है तो हम सभी साबूदाने का वड़ा, खिचड़ी, तो डोसा तो क्या क्या नहीं बनाते, बट जब साबूदाने का मीठे की खाने की बात आती है तो हम सिर्फ साबूदाने का खीर बनाते हैं। और वो भी अगर हम साबूदाने को नहीं फुलाए होते और हमें इंस्टेंट खाने का मन होता है तो हम नहीं खा पाते। इसीलिए आज मैं आपके साथ यह रेसिपी लेके आई हूँ। जब दूध में अच्छी तरीके से बॉयल आ जाए तो दूध को एक बार अच्छी तरीके से चलाने के बाद हम इसमें आधी कटोरी चीनी ऐड कर देंगे। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा कम या ज़्यादा रख सकते हो। यहाँ मैंने चीनी कम ही यूज की है क्योंकि व्रत के दौरान हमें कम ही मीठा खाने का मन होता है, तो आप इसमें थोड़ा चीनी बढ़ा भी सकते हो। चीनी ऐड करने के साथ साथ हम इसमें कटी हुई Dry Fruits भी ऐड कर देंगे। Dry Fruits में मैंने यहाँ कटी हुई बादाम, पिस्ता, काजू, अखरोट और किशमिश का यूज किया है। आप अपने पसंद की कोई भी Dry Fruits इसमें डाल सकते हो और आपको जो Dry Fruits अच्छी नहीं लगती उसे आप स्किप भी कर सकते हो। तो Dry Fruits और चीनी डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और जब चीनी अच्छी तरीके से घुल जाए तो हम इसमें एक टेबल स्पून Elaichi Powder डाल देंगे और भिगोई हुई Kesar डाल देंगे। Kesar डालने से इसका कलर काफ़ी अच्छा आ जाता है। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हो। Kesar और Elaichi Powder को हम दूध के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे अब हम लो फ्लेम पर करके इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम एक पैन ले लेंगे और इसमें एक गिलास पानी ऐड करके पानी को अच्छी तरीके से गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। जब पानी अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें आधी कटोरी साबूदाना डाल देंगे और साबूदाना को एक बार अच्छी तरीके से पानी के साथ मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगाकर इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक साबूदाना बॉईल हो रही है तब तक एक बार हम दूध को भी चेक कर लेते हैं। तो दूध को एक बार हम करची की मदद से चला लेंगे ताकि इसमें मलाई ना बैठे।
अगर आप दूध को ऐसे ही छोड़ दोगे तो इसके ऊपर मलाई बैठ जाएगा, तो इसे एक बार बीच बीच में चला लें। हमारा साबूदाना भी अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ करके इसे छान लेते हैं ताकि साबूदाना का एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। साबूदाना को हम इंस्टेंट ठंडे पानी से वॉश कर लेंगे ताकि इसकी जो एक्स्ट्रा कुकिंग है वो रुक जाए और साबूदाना में जो भी स्टार्च है वो रहे। तो साबूदाना को मैंने यहाँ पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम दूध को एक बार अच्छे से चलाने के बाद इसमें उबले हुए साबूदाना ऐड कर देंगे और साबूदाना ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अब हम दो मिनट तक कुक करेंगे। आपको साबूदाना को ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। साबूदाना पहले से उबली हुई है तो इसे आप बस एक से दो मिनट के लिए पका लें। एक से दो मिनट कुक करने के बाद आप गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर दें, क्योंकि ठंडा होने के बाद यह और भी ज़्यादा ठीक हो जाती है। गैस के फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद हम इसमें भिगोई हुई सब्जा का बीज ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने एक कटोरी सब्जा का बीज डाला है, आप आधी कटोरी भी डाल सकते हो। और बेसिल सीड्स डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जा के बीज के फ़ायदे तो हम सभी जानते हैं, तो आप अपने व्रत में इसे ज़रूर से शामिल करें। पाँच मिनट के बाद ही आप इसकी थिकनेस देख सकते हो कि यह कितनी ज़्यादा थिक हो चुकी है। तो इसे आप ज़्यादा गाढ़ा बिल्कुल भी ना करें। तो इसे अब हम एक बाउल में निकाल कर सर्व कर लेते हैं। थोड़े से Dry Rose Patels से मैं इसे गार्निश कर देती हूँ, क्योंकि हमने इसमें ढेर सारा Dry Fruits डाला ही है तो ऊपर से हमें Dry Fruits डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर नेक्स्ट टाइम आपको कुछ मीठा खाने का मन हो और साबूदाना फुलाया हुआ नहीं हो तो आप इसे बनाकर ज़रूर से ट्राई करना, यह आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। साथ में यह बहुत कम समय में बन भी जाती है। यह हमारे हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि हमने इसमें काफ़ी सारा Dry Fruits, Kesar और बेसिल सीड्स डाला है। तो आप इसे बनाकर ज़रूर से ट्राई करना।